हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आज की क्लास में। तो जैसा कि आप लोगों को पता है, हम लोग इस क्लास में करते हैं आपके CTET EXAM के ईवीएस सेक्शन में पूछे जाने वाले एनसीईआरटी के मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक को और उनसे रिलेटेड क्वेश्चंस को, जिसमें हमारी चार क्लासेस हो चुकी हैं। अगर आप लोगों ने वो वाली क्लासेस नहीं देखी हैं तो उनको ज़रूर देखिएगा, वो वाली क्लासें आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाली हैं। आज की क्लास शुरू करने से पहले एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन है, जिसको भी CTET के क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करनी है वो लोग CDP queen Himanshi ma'am YouTube channel को सब्सक्राइब कर लीजिए। यहाँ पर आप लोगों को CTET के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करवाई जाएगी, जिसका लिंक आप लोगों को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, या फिर आप यूट्यूब पर जाकर CDP queen Himanshi ma'am लिखकर सर्च करेंगे तो आपको चैनल दिख जाएगा, वहाँ से आप चैनल को सब्सक्राइब कर पाएंगे। तो आज की क्लास शुरू करने से पहले सभी लोग क्लास को लाइक कर दीजिए, फिर क्लास को शुरू किया जाए। तो I hope आप लोगों ने क्लास को लाइक कर दिया होगा और जो भी चैनल पर नए होंगे उन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब कर लिया होगा। आज का हमारा टॉपिक है स्कूल जाने के संसाधन, जिसमें हम लोग बात करने वाले हैं स्कूल जाने के विभिन्न प्रकार के संसाधनों के बारे में। तो हमारा पहला टॉपिक है बांस से बना पुल। अब बांस से बने पुल का उपयोग कहाँ के बच्चे स्कूल जाने के लिए करते हैं उसके बारे में यहाँ पर बताया गया है। हमारे यहाँ बारिश बहुत होती है, कभी-कभी तो चारों तरफ घुटनों तक पानी भर जाता है, फिर भी हम स्कूल जाने से नहीं रुकते हैं। एक हाथ से किताबें उठाते हैं, दूसरे हाथ से बांस को पकड़ते हैं। हम जल्दी जल्दी बांस और रस्सी से बना पुल पार कर जाते हैं। तो ये हमें असम राज्य में देखने को मिलता है। हमें पता है जो असम राज्य है वहाँ पर बारिश अत्यधिक होती है, जिसके कारण बच्चे जो होते हैं वो बांस से बने पुल का उपयोग करते हैं स्कूल जाने के लिए, जैसा कि आप लोग यहाँ पर इमेज में देख पा रहे होंगे। यहाँ पर एक हाथ में बच्चों ने किताबें पकड़ रखी है और दूसरे हाथ से बांस को पकड़कर ये पुल को पार कर रहे हैं। तो असम के बच्चे जो होते हैं वह स्कूल जाने के लिए इस टाइप के पुल का उपयोग करते हैं। चलिए अगला देख लेते हैं। अगला है हमारा ट्रॉली से। अब ट्रॉली से कहाँ के बच्चे स्कूल जाते हैं उसके बारे में यहाँ पर लिखा गया है, स्कूल पहुँचने के लिए हमें रोज़ नदी पार करनी पड़ती है, खूब चौड़ी और गहरी नदी। अब आगे लिखा गया है, नदी के पार जाती हुई मजबूत लोहे की रस्सी होती है या दोनों तरफ से भारी पत्थरों या पेड़ों से कसकर बंधी रहती है। अब जैसा कि आप लोग यहाँ पर देख पा रहे होंगे, यहाँ पे एक मजबूत लोहे की रस्सी होती है जिसे दोनों तरफ से पेड़ से या फिर पत्थरों से कस के बांधा जाता है। अब इसी रस्सी पर जो ट्रॉली होती है वह पुली की मदद से सरकती है। तो यहाँ पे लिखा गया है, ट्रॉली लकड़ी से बना झूला पुली की मदद से इस रस्सी पर सरकती है। हम चार पांच बच्चे इस ट्रॉली में बैठ जाते हैं और पहुंच जाते हैं नदी के उस पार। तो जैसा कि आप लोग यहाँ पर देख पा रहे होंगे, ये एक जो ट्रॉली बनी हुई है लकड़ी की, इसमें पुली लगी होती है। अब ये जो पुली होती है ये रस्सी पर सरकती है, जिससे बच्चे जो होते हैं वह नदी को पार कर जाते हैं। ऐसा हमें कहाँ पे देखने को मिलता है? ऐसा हमें लद्दाख में देखने को मिलता है। आप लोग इन पॉइंट्स को नोट डाउन करते चलिएगा, क्योंकि यहाँ से जो है क्वेश्चन आपके काफ़ी बार पूछे जा चुके हैं।
नेक्स्ट हमारा है सीमेंट से बना पुल। अब यहाँ पे लिखा गया है, हमें भी कई बार कई जगह पानी पार करना पड़ता है, तब हम भी पुल से जाते हैं। ये सीमेंट, ईंटों और लोहे के सरियों से बने होते हैं। देखो पुल पर उतरने चढ़ने के लिए सीढ़ियाँ भी होती हैं। तो यहाँ पर किसी जगह का नाम नहीं लिखा गया है, ऐसा हमें उन जगह पर देखने को मिलता है जहाँ पर नदियाँ वगैरह ज़्यादा देखने को मिलती हैं। नेक्स्ट हमारा है वल्लम, जिसमें लिखा गया है केरल के कुछ भागों में बच्चे पानी को पार करने के लिए वल्लम में बैठकर स्कूल तक जाते हैं। वल्लम क्या होता है? लकड़ी की बनी जो छोटी नाव होती है उसे वल्लम बोला जाता है। तो ऐसा हमें कहाँ पे देखने को मिलता है? ऐसा हमें केरल में देखने को मिलता है। आप लोग याद रखेंगे, लकड़ी की बनी छोटी नाव जो होती है उसी को वल्लम बोला जाता है केरल में। आगे देखते हैं। नेक्स्ट हमारा है ऊँट गाड़ी या फिर कैमल कार्ट। इसमें लिखा गया है, हम रेगिस्तान में रहते हैं, हमारे यहाँ दूर दूर तक रेत ही रेत नज़र आती है। दिन में तो रेत खूब तपती है, हम ऊँट गाड़ी में बैठकर स्कूल पहुँच जाते हैं। तो यह जो है यह राजस्थान के बारे में बात यहाँ पर कही गई है। आप लोग इन पॉइंट्स को नोट डाउन कर लीजिएगा। नेक्स्ट हमारा है बैलगाड़ी। इसमें लिखा गया है, हम बैलगाड़ी पर बैठकर हरे भरे खेतों से धीरे धीरे निकलते हुए स्कूल पहुँचते हैं। तेज़ धूप या बारिश हो तो हम अपनी छतरी को खोल लेते हैं। तो यह जो बात कही गई है यह प्लेन एरिया के बारे में बात कही गई है, जो समतल एरिया है उनके बारे में बात यह कही गई है। नेक्स्ट हमारा है साइकिल की सवारी, जिसके अंदर लिखा गया है, हम लंबे रास्तों पर साइकिल चलाकर स्कूल जाते हैं। पहले तो स्कूल दूर होने के कारण कई लड़कियां स्कूल जा ही नहीं पाती थीं, पर अब सात आठ लड़कियों की टोली मुश्किल रास्तों को भी पार कर जाती है। तो ऐसा हमें जो है यूपी बिहार साइड में देखने को मिलता है, जहाँ पर लड़कियाँ और लड़के अभी भी स्कूल जो है साइकिल से जाते हैं। आगे यहाँ पे लिखा गया है, यह है जुगाड़। इसमें लिखा गया है, हमारी गाड़ी का नाम जुगाड़ है, यह फटफट करती हुई चलती है, है ना शानदार। आगे से देखो तो मोटर बाइक की तरह दिखाई देती है, पर पीछे से देखो तो लकड़ी के फट्टे से बनी होती है। तो जैसा कि आप लोग यहाँ पर देख पा रहे होंगे, जो जुगाड़ गाड़ी होती है ये मोटरसाइकिल को मॉडिफाइड करके बनाई जाती है, जिसमें अगर आप लोग आगे से देखेंगे तो यहाँ पर आपको मोटरसाइकिल दिखाई देगी, और अगर आप पीछे से देखेंगे तो लकड़ी के फट्टों से बनी ट्राली यहाँ पर आपको दिखाई देगी, जिसे क्या बोलते हैं, जिसे जुगाड़ बोला जाता है, और ये हमें गुजरात में देखने को मिलती है। नेक्स्ट हमारा है जंगल से जाते रास्ते, जिसमें लिखा गया है, स्कूल पहुंचने के लिए हमें घने जंगल से निकलना पड़ता है। कहीं कहीं जंगल इतना घना होता है कि दिन में रात जैसा लगता है। उस सन्नाटे में कई पक्षियों और जानवरों की आवाज़ें सुनाई देती हैं। यह हमें कहाँ पे देखने को मिलता है? यह हमें जंगली एरिया में देखने को मिलता है, जहाँ पे जंगल वगैरह ज़्यादा होते हैं, पहाड़ी और जंगली एरिया में देखने को ऐसा हमें मिलता है। नेक्स्ट हमारा है बर्फ़ पर चलते बच्चे, जिसके अंदर लिखा गया है, देखो हम कैसे स्कूल पहुंचते हैं, मीलों फैली बर्फ़ पर चलकर, हाथ पकड़ पकड़ कर। उत्तर की पहाड़ियाँ बर्फ़ पर पैर जमाते हुए ध्यान से चलते हैं, ताज़ी बर्फ़ में पैर धंस जाते हैं और अगर बर्फ़ जो है जमी हुई हो तो फिसलने का डर रहता है। तो यहाँ के जो नॉर्दर्न हिल साइड के जो बच्चे होते हैं वह बर्फ़ पर चलते हुए स्कूल पहुँचते हैं और हमें पता है अगर बर्फ़ जो है पुरानी हो जाती है, जमी हुई होती है, तो बर्फ़ पर फिसलने का डर रहता है और ताज़ी जो बर्फ़ होती है उसमें धंस जाने का डर बना रहता है। तो स्कूल जाने के लिए बच्चे किन किन कठिनाइयों का सामना करते हैं उसको यहाँ पर दिखाया गया है। नेक्स्ट हमारा है ऊबड़ खाबड़ पथरीले रास्ते, जो हमें उत्तराखंड साइड में देखने को मिलते हैं, जिसमें लिखा गया है हम पहाड़ी इलाकों में रहते हैं, यहाँ दूर दूर तक ऊबड़ खाबड़ पथरीले रास्ते हैं। मैदानों या शहर में रहने वाले बच्चों को भले ही मुश्किल लगे, हम तो भागते हुए पहाड़ी रास्ते पार कर जाते हैं। तो इस टाइप के रास्ते जो है हमें उत्तराखंड साइड में देखने को मिलते हैं। आगे हम लोग क्वेश्चंस को करने वाले हैं, उससे पहले आप लोगों के लिए छोटी सी इन्फॉर्मेशन है। जो भी Masters Adda App से नोट्स को परचेस करना चाहता है वो लोग नोट्स को अभी परचेस कर लीजिए। अभी हमारी ऐप पर ऑफर चल रहा है, जहां पर अगर आप लोग कोई तीन नोट्स परचेस करते हैं तो पचास रुपये, चार नोट्स परचेस करते हैं तो सौ रुपये और पाँच नोट्स परचेस करते हैं तो एक सौ पच्चीस रुपये का ऑफर वहाँ पर आप लोगों को देखने को मिल जाएगा। यह ऑफर सीमित समय के लिए रखा गया है, बहुत जल्द ही इस ऑफर को समाप्त कर दिया जाएगा। जिसको भी इन नोट्स को परचेस करना है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए लिंक पर क्लिक करिए, वीडियो में आपको बताया जाएगा कि नोट्स को कैसे परचेस करना है। बहुत ही बेहतरीन नोट्स हैं जिनसे पढ़कर काफ़ी सारे बच्चों ने CTET EXAM को क्लियर भी किया है। तो चलिए आज के क्वेश्चंस को देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, किस राज्य में लोग नदी को पार करने हेतु वल्लम या छोटी नाव का इस्तेमाल करते हैं? ऑप्शन नंबर फर्स्ट में लिखा गया है कर्नाटक, सेकंड में लिखा गया है केरल, थर्ड में लिखा गया है पश्चिम बंगाल, यहाँ पर बंगाल नीचे पहुँच गया है तो आप लोग उसको सही कर लेंगे, और फोर्थ में लिखा गया है उड़ीसा। चलिए क्वेश्चन नंबर फर्स्ट का आंसर देंगे। किस राज्य के लोग नदी को पार करने हेतु वल्लभ में छोटी नाव का इस्तेमाल करते हैं? क्वेश्चन नंबर फर्स्ट का सभी लोग आंसर देंगे। अभी हम लोगों ने इसके बारे में बात करी थी कि केरल के लोग नदी को पार करने हेतु वल्लम या छोटी नाव का इस्तेमाल करते हैं, तो इसका आंसर नंबर टू यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर टू, किसी क्षेत्र में अत्यधिक बारिश होने के कारण वहाँ के निवासी नदी को पार करने हेतु बांस के पुलों का इस्तेमाल करते हैं, यह क्षेत्र किस राज्य में होना चाहिए? चलिए क्वेश्चन नंबर टू का आंसर देंगे। अभी हम लोगों ने इन सारे टॉपिक पर बात करी है, क्या हो रहेगा इसका आंसर सभी लोग बताएंगे जल्दी से।
तो हमें पता है असम में अत्यधिक बारिश होने के कारण वहाँ के लोग जो होते हैं वह बांस से बने पुलों का इस्तेमाल करते हैं। तो इसका आंसर नंबर फोर्थ यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर थ्री, निम्नलिखित में से किस राज्य में लोग नदी को पार करने हेतु ट्रॉली या पुली का इस्तेमाल करते हैं? चलिए क्वेश्चन नंबर थ्री का आंसर देंगे। निम्नलिखित में से किस राज्य में लोग नदी को पार करने हेतु ट्रॉली या पुली का इस्तेमाल करते हैं? ऑप्शन नंबर फर्स्ट में लिखा गया जम्मू एंड कश्मीर, सेकेंड में लिखा गया उत्तराखंड, थर्ड में लिखा गया है लद्दाख और फोर्थ में लिखा गया है तमिलनाडु। क्वेश्चन नंबर थ्री का आंसर देंगे सभी लोग। हमें पता है कि नदी को पार करने के लिए ट्रॉली का इस्तेमाल लद्दाख के लोग करते हैं, तो इसका आंसर नंबर थ्री यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर फोर्थ, निम्नलिखित में से किस राज्य के लोग एक स्थान से दूसरे स्थान तक जाने के लिए जुगाड़ गाड़ी का इस्तेमाल करते हैं? चलिए क्वेश्चन नंबर फोर्थ का आंसर देंगे। इनमें से किस राज्य के लोग एक स्थान से दूसरे स्थान तक जाने के लिए जुगाड़ गाड़ी का इस्तेमाल करते हैं? क्वेश्चन नंबर फोर्थ का आंसर देंगे। तो हमें पता है कि गुजरात राज्य के लोग एक स्थान से दूसरे स्थान तक जाने के लिए जुगाड़ गाड़ी का इस्तेमाल करते हैं, ऐसा हमें एनसीईआरटी में देखने को मिल जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर फाइव, किसी पशु के विषय में नीचे दिए गए विवरण को पढ़िए और उस पशु की पहचान कीजिए। अब यहाँ पे लिखा गया है, यह भालू जैसा दिखता है परंतु भालू नहीं है। यह दिन के लगभग सत्रह घंटे वृक्ष की शाखाओं से उल्टा लटक कर सोता है। यह जिस वृक्ष पर रहता है उसी की पत्तियां खाता है। यह लगभग चालीस वर्षों तक जीवित रहता है। चलिए क्वेश्चन नंबर फाइव का सभी लोग आंसर देंगे। क्वेश्चन नंबर फाइव का सभी लोग आंसर देंगे। अब हम लोग उन क्वेश्चंस को करने वाले हैं जिन क्लासों को हम लोग पहले कर चुके हैं। तो क्या रहेगा इसका आंसर? इसका आंसर नंबर फर्स्ट यहाँ पर बिल्कुल सही रहेगा। स्लॉथ के बारे में बात यहाँ पर कही जा रही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर सिक्स, नीचे दिए गए जीवों के समूह में से किनकी दृष्टि श्रेष्ठ होती है तथा वे मनुष्य की तुलना में चार गुना अधिक दूरी की वस्तुओं को देख सकते हैं? चलिए क्वेश्चन नंबर सिक्स का आंसर देंगे। इनमें से किनकी जो दृष्टि होती है वह श्रेष्ठ होती है जो मनुष्य की तुलना में चार गुना अधिक दूरी तक देख सकते हैं? क्वेश्चन नंबर सिक्स का सभी लोग आंसर देंगे।